सो गाइस वी आर वैक एंदर वीडियो माइन क्राफ्ट जैसा कि आप से लोग को याद होगा कि लास वाले एपिसोड में हम लोगों ने पोर्टल बनायाता है जो कि अभी मैंने इसे मैंने बोला दाना के मस्त कर दूंगा और मैंने इसे वापिस सोडी बना दिया मतलब और यह वापिसोड के अंदर हमें यह वुल्फ युखम जाता है जो कि भी चारा वां पे बढ़ा हुआ तो तो मैंने सोचा इसे टीम कर लेते हैं उसके बाद टीम करने के बाद तो मैंने इसे यहां पर रख दिया था सीड्यों के पास तो मैंने सोचा क्यों ना आज इस वर भर बन आया माइनक्राफ्ट में तो यह है हमारा पहला पार्टनर और पार्टनर कैसा लग रहा है आज आपके लिए घर बनेगा सुबही मुझे इसके टेक्स्ट तो पता नहीं मैं अपने सी बनाऊंगा पहले इसे यहां पर वापिस बुला लेते हैं उपर तो मैंने आप इसे सिट क टेक्स्ट मुझे सही तरह पता तो चल जाया है पहले मां सो के आता हूं कि तो गाइस मैं सो के तो आचका हूं और यह जो इसके पीछे रेड वाला है ना तो पूरा काम हम लोग वूल से करने वाले हैं क्योंकि यह जित्ते ब्लोक्स हैं इनको लाने के लिए भाई अभी तो बहुत सारा समान चाहिए होगा फिर जाकर यह बनेंगे और कोई-कोई तो ब्लोक बन भी नहीं सकते यार इन्हें नैदर से यहां पता नहीं कहां से लाना पड़ेगा तो सबसे पहले इसके यह जो बैक में यह गले में एक पट्टा टाइप पड़ा है हम लोग बनाएंगे येलो से बाकी फोके तो इसके कानों के उपर एक ब्लैक वो रख देंगे वूल तो मैं समझ रहूं थोड़ा-थोड़ा ओके तो मुझे थोड़ा-थोड़ा तो समझ आ रहा है तो वाइड वूल मारे पास आएगी कांसे है हमारे पास बहुत बड़ा आप लोग को याद शीबस पड़ी है और को मारके मैं ब्लैक और ौइट फूल ले चैम चलुक्त हो मारिए क्यों होा पर दो होगो करतो मैं ओलियातु वह लोगवšतes से यह कूर सुझाजैंगे जल्दी से लिकालते हैं बनाते हैं यह पुर्थ होती है यह रही इसे जल्दी से बना लेते हैं अपने आठ मैं ताइस यहां पर एग बेबी है इसकी मैं नहीं अग सकता हम बढ़ी वालीम स्की कार सकते और मैंने एक चेक करनी है चीज के चीज हमें कित्ती मिल सकती है ऊक्षट एक से हमें दो वोल मिल रही है वरना मारो तो शायद फिर भी दो ही मिलती है जल्दी से काटते हैं तो सब को गंजा करने के बाद मेरे पास टोटल हुई है 23 नोट बैड बाकि ब्लैक वूल भी ले लेते हैं भाई यह सही था मैंने ब्लैक शीप भी एक लेली थी वरना अभी ब्लैक वूल के लिए भी हमें इंतजार करना पड़ता है जल्दी से बाहर चलते हैं यह जल्दी जल्दी जैसे ही इनकी वूल ग्रोड़ होगी देखो उसकी तो हुई गई जैसे यह नीचे से खाना कहेंगी मतलब के जमीन से खाना क जोनना है विकोज के रेड फ्लावर बहुत डिफिकल्ड है डूनना को एक और वूल्व है भई इसे भी बाद में तीम करेंगे भई अभी तो कोई मसला ही नहीं है हमार पास भला बोट सारे बोल रहूं बोट बड़ा गर जागा तो इसे भी टेम करी लेंगे बाकी गूनते र बूल वह भी वैट और बाकी इसकी बात कि जाएं यालो गोल तो वह 19 और नाइन तन हमार पास टोटल पड़ी है तो यज़ा दाइस पड़ी हमार पास 19 जल्दी से इसे भी फनर्वर्ट कर लेते हैं इसके अंदर क्या बोलते हैं यालो बोल तो यह अ गई है जल्दी से अभ लिए पीवीपी गोड हुँ और और भाई मैं दो बूल गया देंक डैमिज बहुत साधा है नहीं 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 सेट शेट शीट अरे मार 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 लाई बोई आपाव तो मैं मरी जाता है आप थैंक यू यार धैंक यू अभी से नीचे उतारते हैं जल्दी सहीदा राजा मेरे पास कमोन कमोन अरे जल्दी आइधर ऐसे ही से सिट कर लेता हूँ सो भाई अभी देखा जाए तो इसके जो रेड है ये मुझे पता नहीं चल रहा तो हम 7x7 का बनाएंगे और जो मैंने जगास डिसाइड की है वह यह है जगास मैंने इसे बहुत देर से फ्लैड करने कोशिश कर रहा था यह मेरा एपिसोड लेट होते हैं भाई मैं बहुत दिन से मेनत कर रहा था इसे क्या बोलते हैं को फ्लैड करने की तो बाते कम करते हैं जल्दी से काम करते हैं हम उपर उठानी है तो यह company होने के बाद अभी में लगानी है वाइदल में ऐसे करके दो ब्लोक की हमें लगानी वाइड बूल जल्दी से भी लगाते हैं complete होने केबाद अभी मैं लगानी है तीन ए tsp 1-3 यहां अब गानाई यहां चाहिए पिह अच्छा होता है वन टू त्री क्यों पर शाइद अभी वाइड बूल आएगी देख लेते हैं अच्छा ना लगा तो चेंज कर लेंगे ऐसे होता है क्या फेस मैंने गोर तो नहीं किया एक दफार दुबारा जाके देखता हूं इसे करके और यह लग तो हां रहा है मतलब ठीक टाक दोप का फेस ही लग रहा है पौन मार रहा है बीचे से अरे भाई एक तो यह स्केलिटन मेरे पीछे अपते गया वही हम चलते तोड़के नीचे तीन ब्लोक लगाने और उपर की साइड पर वाईट और सेंटर के अंदर अभी हमें लगाने हैं ब्लैक बूल समझ गया मैं पर जो नीचे इसे तोड़ते हैं जल्दी से उगए फिर इसके बाद मुझे लगाने है यहां पर वाईड बूल अरे यार इसके कि मैंने एक माचा मार देना अभी लाइक तो गेम भी नहीं सभी से खेल लें देते जब भी मैं कुछ भी बना रहा हूं तभी इनको मसला होता है इसे मारो मतलब वियार क्या बोलूं इसे निकल तेरी भैंस की टांग पानी में सीधा पानी में करदा कहीं का उके तो हां मुझे यहां से बॉन भी मिल जाएगी बॉन भी उठा लेता हूं भाई इसके लिटन मेरा फाइदा ही करा के चला गया जल्दी से यहां पर इसे लगाते हैं इसे लगाते हैं और सेंटर के अंदर अभी हमें लगानी है ब्लैक बूल तो आइधिंग यह बैटर हां अब देखो एक दम लगी रहा है कि यह उसका फेस है जो नेक्स्ट काम है उसके अंदर हमें फेस के अंदर यार क्या क्या है दो स्किन ब्लोक चाहिए जिसकी जगा मैं वाइट लगा दूंगा ठीक है और सेंटर में अभी हमें लगाने है दो ब्लैक इसका दियान रखना है मुझे बनानी है ब्लैक बूल जो के लगेगी इधर एंड इधर और सेंटर में एक ब्लोक आएगा जो के वाइट कर देते हैं यहां पर भी यहां पर भी वाइट के थोड़ी मैंने ज्यादा नीचे नहीं रख दी इसकी आयार मतलब नोस के पास आ रही है थोड़ी सी उपर करते है अभी हमें इस सैड़ बनानी है मैं अभी समझ चेखाऊं आंखे हमें यहां पर बनानी है वन टू तो अब बेग दम बिल्कुल परफेक्ट है अभी नीचे वाइड गूल लगा देते हैं यहां काम करता हूं क्यों ना मैं इसके सेंटर में ग्रेव लगा दूं ग्रेव ऐसे अच्छा तो लग रहा है यहां सई है यार ग्रेव लग रहर है ऐसे और उपर बस कान बनानी इसके वह वह भी बनाते हैं जल्दी से लेवाई पानी आज तो कान हमें यहां पर बनाने हैं एक ब्लोक छोड़ के यहां फिर सब और एक और वुल्व है इसके पास चलते हैं कान हमें बनाने कहां पर यह देख लूँ तले अरे बाई पानी यार मेरा आ गया आ गया तो कान अभी हमें हां एक ब्लोक छोड़ की बनाने है जल्दी से इसे भी कंप्लीड करते हैं आए सोच रहूं दो ब्लोक की हाइड रखते हैं एक दो एक दो बही कान के अंदर एक ब्लोक का गई पा रहा है सही है इसके उपर दो ब्लैक वूल रख देते हैं बस कंप्लीट बस इतना दीकाम था बकि डेकुरेटिंग का समान मैं बाद में नहीं अभी करूंगा यहां पर लगा देते हैं कंप्लीट बाखे मुझे जाके नीचे देखना अच्छा लग भी राइक है नहीं यहां पर वाइड भूल भर देते हैं मतलब देखा जाए तो ठीक था लट तो रहा है तो यार मैं से लगता है कुई जिना गड़ बड़ हुई है देखता हूं यार 12 से जाक समझ नहीं आ रहा है आई थिंग के हमें आयार सही है जैसा भी बना अब देख लेंगे बाद में बाकी इसकी आँकों के पास हमें तो वाइड ब्लोक लगाने हैं जो के वाइड ही लगे हैं हम करता हूं गाइस मैं आपको यह बना के मिलता हूं 2000 यह लेटर सो गाइस क्या आप लोग रेडियो अपना मोडन एक वुल्फ हाउस देखने के लिए 321 गो भाई साव आप लोग देखो यार क्या मस्त लग रहा है एकदम आप लोग को अंदर से दिखाता हूं यह अंदर से बात में दिखाएंगे आप लोग को यह तो पहले आपको देखना ही चाहिए बहुत देखो ऐसे लग रहा है कि एक वुल्फ हमारे सामने आके मतलब के लोग हमारे सामने आके खड़ा हो चुका और वह भी बहुत बड़ा है आकि बात की जाए तो यह बहुत अच्छा लग रहा है बाकी अभी अंतर से दिखाने का भी टाइम है त्री टू फन गोट गाइस आप लग अलोग देख सकते हैं किती पयारी डेकورेटिंग की है मैंने मतलब करने अ बाकित अभी बाकी है तो आप लोग को में बताना कैसी लग रहे हैं तो आप लोग को बता हैंक वैसा गूमता हूं मुझे मिला तो मैंने इसे भी टेम कर लिया अपने साथ और यह दोनों क्या प्यारे लग रहे हैं तो आप कमेड़े में बताने इनका नाम दोनों का क्या रखा जाए नेम टैग मैं डूंड लूंगा बस आप नाम बता दो क्या रखो मैं इनका के लिए बस इतना ही आई होप आपको एक वीडियो अच्छी लगे होगी अच्छी लगे है तो इस वीडियो पर लाइक कर देना चैनल पर न्यूंट यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हां जैसे आप लोगों ने 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर वाया है वैसे ही 1000 भी करवाई दो तो मैं मलता और नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग एंड बाई